दोस्तों, जैसे जैसे दुनिया भर के देशों में लगातार ड्रोन और कामिकाजी ड्रोनों की डिमांड बढ़ती जा रही है, सेम इसी तरीके से इन ड्रोनों को काउंटर करने के लिए एंटी ड्रोन सिस्टम की भी डिमांड लगातार दुनिया भर के देशों में बढ़ती जा रही है। भारत पहले ही एंटी ड्रोन सिस्टम को स्वदेशी टेक्नोलॉजी के दम पर बनाकर तैयार कर चुका है, जिनकी मदद से हम दुश्मन देश के ड्रोन और कामिकाजी ड्रोन को सॉफ्ट किल और हार्ड किल भी कर सकते हैं। यहाँ पर हार्ड किल और सॉफ्ट किल का मतलब यह है कि जो सॉफ्ट किल होता है, उसके अंदर हम दुश्मन देश के ड्रोन की रेडियो फ्रीक्वेंसी को जैम कर देते हैं, जिसके बाद दुश्मन देश का ड्रोन खुद ही ज़मीन पर आकर गिर जाता है और हार्ड किल के दौरान हम दुश्मन देश के ड्रोन या फिर कामिकाजी ड्रोन को किसी मिसाइल या फिर लेजर हथियार की मदद से मारकर गिरा देते हैं और उसी को ही हम हार्ड किल बोलते हैं। एंटी ड्रोन सिस्टम की फ़ील्ड में इस समय हमारी दो प्राइवेट सेक्टर की कंपनियों ने ज़बरदस्त काम किया है, जिसमें से पहली कंपनी का नाम जैन टेक्नोलॉजी है और दूसरी कंपनी का नाम बिग बैंग बूम सॉल्यूशन है। इस समय ये दोनों ही कंपनी एंटी ड्रोन सिस्टम को बनाकर तैयार कर चुकी हैं, लेकिन इन एंटी ड्रोन सिस्टम के साथ सबसे बड़ी परेशानी यह थी कि इन एंटी ड्रोन सिस्टम की कीमत काफ़ी ज़्यादा महँगी पड़ती थी। इसी बात को देखते हुए भारत पिछले एक से दो साल से लगातार इस कोशिश में लगा हुआ था कि एक सस्ते एंटी ड्रोन सिस्टम को बनाकर तैयार किया जाए, जो कि हमारे करंट एयर डिफेंस सिस्टम के साथ भी कनेक्ट हो सके, ताकि हमारी तीनों ही सेनाएँ इस एंटी ड्रोन सिस्टम का इस्तेमाल कर सकें, वो भी काफ़ी ज़्यादा कम कीमतों पर। इसी बात का सॉल्यूशन निकालते हुए अब भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड ने एक special anti drone guard system को BEL ने बनाकर तैयार कर लिया है, जिसको हम काफ़ी आसानी से अपनी क्लोज रेंज की एयर डिफेंस गन के साथ में कनेक्ट कर सकेंगे। यानी अभी जो हमारे पास पुरानी क्लोज रेंज की एयर डिफेंस गन है, उन्हीं गन को हम काफ़ी आसानी से एंटी ड्रोन सिस्टम में बदल सकेंगे। इस सिस्टम की कीमत भी हमको काफ़ी कम पड़ेगी। अभी जो BEL की तरफ़ से ये ड्रोन गार्ड सिस्टम बनाकर तैयार किया गया है, इसको हम अपनी L70 गन के साथ में कनेक्ट करने वाले हैं। अभी तक हम अपनी L70 गन का इस्तेमाल दुश्मन देश के हेलीकॉप्टर और लो फ्लाइंग एयरक्राफ्ट को मार गिराने के लिए इन गन का इस्तेमाल करते थे, लेकिन BEL के इस ड्रोन गार्ड सिस्टम के लग जाने के बाद अब हम अपनी इन L70 गन की मदद से काफ़ी आसानी से दुश्मन देश के स्वान ड्रोन और ड्रोनों को मारकर गिरा सकेंगे।
भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड ने अपने इस नए एंटी ड्रोन सिस्टम में रेडियो फ्रीक्वेंसी जामर का यूज किया है। साथ में रेडार और इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सेंसर का भी इस सिस्टम में इस्तेमाल किया गया है, जिसकी मदद से हम काफी आसानी से इस गन की मदद से सॉफ्ट किल और हार्ड किल दोनों कर सकेंगे। हार्ड किल के लिए हम इस गन में एक खास तरीके के एम्यूनेशन का इस्तेमाल करने वाले हैं, जिसको हम एयर बस्ट एम्यूनेशन के नाम से भी जानेंगे। इस एम्यूनेशन को हाल ही में ही डीआरडीओ ने बनाकर तैयार किया है और इस एयर बस्ट एम्यूनेशन के हमारी एल सेवेंटी गन में लग जाने के बाद हम काफी आसानी से दुश्मन देशों के स्वार्म ड्रोन और ड्रोनों को मारकर तो गिरा ही सकेंगे। साथ में काफी ज्यादा इफेक्टिव तरीके से हम दुश्मन देश के लो फ्लाइंग हेलीकॉप्टर और एयरक्राफ्ट को भी मारकर गिरा सकेंगे। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि कितनी संख्या में हमारी तीनों ही सेनाओं के पास ये नया एंटी ड्रोन सिस्टम होना चाहिए। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.